हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Bharat Ki Nadi Ghati Pariyojnaen को लेकर एक और महत्वपूर्ण भाग जो आपके एग्जाम के लिए जरूरी है। अगर आपको आगामी परीक्षा देनी है तो उसके लिए इस टॉपिक को कंप्लीट कर लें। इसके तीन भाग मैंने करा दिए हैं और ये सभी आपके आने वाली रेलवे की परीक्षा के लिए बहुत ज्यादा जरूरी रहने वाले हैं। आइए स्टार्ट करते हैं आज के महत्वपूर्ण सवाल। पहला सवाल है, दुलहस्ती जल विद्युत परियोजना यह किस नदी पर स्थित मानी जाती है? आपके पास विकल्प हैं सिंधु, झेलम, चिनाब और रावी। तो ध्यान रखिएगा, दुलहस्ती जल विद्युत परियोजना जो है वो आपकी चिनाब नदी से संबंधित मानी जाती है। तो चिनाब को टिक करके आगे बढ़ेंगे। अगला सवाल है, गोकुल बैराज परियोजना किस नदी पर मानी जाती है? यमुना, गंगा, सरयू और दामोदर। तो दो नंबर के आंसर की बात करेंगे, यमुना आपका सही है। गोकुल का संबंध किससे है? आप जानते हैं भगवान श्री कृष्ण से है और भगवान श्री कृष्ण यमुना से संबंधित हैं। इस तरीके से आप यमुना लगा सकते हो। बाणसागर परियोजना किस नदी पर स्थित मानी जाती है? सोन, बाणगंगा, चंबल और यमुना। तीन नंबर के आंसर की बात करेंगे, आपका यहाँ पे ए सही है, सोन सही है। बरगी बांध परियोजना किस नदी पर स्थित मानी जाती है? गिरना, चंबल, बारना और नर्मदा। सवाल नंबर चार के आंसर की बात करेंगे, आपका यहाँ पे डी सही है, ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, केलावर पल्ली बांध परियोजना किस नदी पर स्थित मानी जाती है? आपके पास विकल्प हैं पोन्नैयार, मंजीरा, शिमसा और कपिला। पांच नंबर के आंसर की बात करेंगे, आपका ए यहाँ पे सही है, आप इसे ध्यान रखिएगा। अय राजघाट बांध किस नदी पर स्थित माना जाता है? सोन, तवा, यमुना और बेतवा। सवाल नंबर छह है, उत्तर आपका डी हो जाएगा, मतलब बेतवा हो जाएगा। राजघाट बांध किस नदी पर स्थित माना जाता है? तो बेतवा सही है, ठीक है। राणा प्रताप सागर परियोजना किस नदी पर स्थित मानी जाती है? चंबल, नर्मदा, व्यास और लूनी। आंसर की बात करेंगे, आपका चंबल हो जाएगा। राणा प्रताप सागर परियोजना चंबल नदी। आगे बढ़ते हैं, जवाहर सागर परियोजना किस नदी पर स्थित मानी जाती है? सतलुज, लूनी, चंबल और नर्मदा। आठ नंबर के आंसर की बात करेंगे, बिल्कुल सही जवाब आपने यहाँ पे दिया होगा, आपका सी यानी कि चंबल सही है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आंसर देने का प्रयास भी करते रहिए। बारना बांध परियोजना किस नदी पर स्थित मानी जाती है? बारना बांध परियोजना बारना, गिरना, बेतवा और नर्मदा। नौ नंबर के आंसर की बात करेंगे, आपका ए सही है यहाँ पे बारना।
टीपू मुख बांध परियोजना किस नदी पर स्थित मानी जाती है? ब्रह्मपुत्र, धनसिरी, बराक और तीस्ता। टेन नंबर के आंसर की बात करेंगे, आपका बराक सही है। गिरना बांध परियोजना किस नदी पर मानी जाती है? गिरना, कोयना, पूर्णा और कृष्णा। सवाल नंबर ग्यारह के आंसर की बात करेंगे, आपका ए सही है। आइए, इंद्रावती बांध परियोजना किस नदी पर स्थित मानी जाती है? प्राणहिता, महानदी, इंद्रावती और पार्वती। सवाल नंबर बारह है और आंसर की बात करेंगे, आपका सी है, ध्यान रखिएगा। मेजा बांध परियोजना किस नदी पर स्थित मानी जाती है? मेजा बांध परियोजना कोठारी, लूनी, चंबल और केन। थर्टीन के आंसर की बात करेंगे, आपका ए सही है, कोठारी। तपोवन विष्णुगढ़ परियोजना किस नदी पर स्थित मानी जाती है? तपोवन, भागीरथी, अलकनंदा, धौली गंगा और गंगा। सवाल नंबर फोर्टीन है, आंसर आपका सी हो जाएगा, धौली गंगा। अगला सवाल है, कोटेश्वर बांध परियोजना किस नदी पर मानी जाती है? चंबल, यमुना, धौली गंगा, भागीरथी। कोटेश्वर बांध परियोजना फिफ्टीन नंबर रहेगा, उत्तर की बात करेंगे, आपका डी सही है, भागीरथी। रामगंगा बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर मानी जाती है? रामगंगा, किशन गंगा, गंगा या फिर यमुना। सोलह के आंसर की बात करेंगे, आपका ए सही है। दुर्गापुर बैराज परियोजना किस नदी पर स्थित मानी जाती है? कोसी, गंगा, दामोदर और गंडक। सत्रह के आंसर की बात करेंगे, आपका यहाँ पे दामोदर सही है, आप इसे याद रखिएगा। अगला सवाल है, जमुआ रामगढ़ परियोजना किस नदी पर स्थित मानी जाती है? लूनी, भैंसावर, रामगंगा और बाणगंगा। अठारह के आंसर की बात करेंगे, डी हो जाएगा बाणगंगा। माल प्रभा परियोजना किस नदी पर स्थित मानी जाती है? माल प्रभा, घाट प्रभा, वैनगंगा, तुंगभद्रा। आंसर की बात करेंगे, आपका माल प्रभा नदी सही है। इंदिरा गांधी नहर परियोजना किस नदी पर मानी जाती है? सतलुज, व्यास, दोनों या फिर चंबल। तो यहाँ पे आपका सतलुज और व्यास दोनों ही सही हैं। तुंगभद्रा परियोजना किस नदी पर मानी जाती है? तुंगभद्रा, घाट प्रभा, कृष्णा और गोदावरी। आंसर की बात करेंगे, आपका तुंगभद्रा यहाँ पे बिल्कुल सही है। पांचड़ा बांध परियोजना किस नदी पर स्थित मानी जाती है? राजस्थान, महाराष्ट्र, गुजरात और तेलंगाना। बाईस के आंसर की बात करेंगे, ए आपका करेक्ट है भाई, ध्यान रखिएगा। अगला सवाल है, चूखा परियोजना किस नदी पर मानी जाती है? तांगचू, संकोश, होंगचू, वांगचू। सवाल नंबर तेईस के आंसर की बात करेंगे, डी आपका करेक्ट हो जाएगा।
अगला सवाल है, सियालकोट जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित मानी जाती है? चेनाब, झेलम, व्यास और सिंधु। सवाल नंबर 24 है, उत्तर की बात करेंगे, आपका चेनाब सही है यहाँ पे। अगला है, किशन गंगा पनबिजली संयंत्र किस नदी पर स्थित माना जाता है? धौली गंगा, किशन गंगा, रामगंगा और पंचगंगा। 25 के उत्तर की बात करेंगे, आपका बी यहाँ पे सही है, ध्यान रखिएगा। तो इस तरीके से ये Bharat Ki Nadi Ghati Pariyojna को लेकर भाग तीन हमने आपके समक्ष में रखा है। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। ये सब आपके एग्जाम के लिए बहुत जरूरी है। वीडियो अगर पसंद आता है तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, जिससे आपको आगे हम अपडेट देते रहें, ठीक है। इसके अलावा अगर आपने अभी तक मुझे अनअकैडमी पर फॉलो नहीं किया है तो वहां पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। आपको सर्च करना है दीपक कुमार सिंह और वहां पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। अगर वहां पे आप पेड कोर्स ज्वाइन करते हैं या प्लस लेते हैं तो आपको इंडिया के टॉप एजुकेटर से पढ़ने का मौका मिलता है। उनके आने वाले और चल रहे सभी बैच के लिए आप इनरोलमेंट कर सकते हैं। और अनअकैडमी आज का डाउट फीचर मिलता है, जहां से अपने डाउट का स्क्रीनशॉट लेकर आप उसका सोल्यूशन प्राप्त कर सकते हैं। आपको प्लस ज्वाइन करना है तो आपको हमारा कोड यूज करना पड़ेगा Deepak Singh Y T ten, D double E P A K S I N G H Y T ten. इसके द्वारा आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। हम आपसे जल्द मिलेंगे इसके भाग चार के साथ में। तब तक के लिए वीडियो में बने रहिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों तक शेयर जरूर करिए, है ना। मिलते हैं आपसे फोर्थ पार्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।